हेलो दोस्तों, फिर एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे जो भी स्टूडेंट बिहार बोर्ड से और वो इस बार 11th में ऑनलाइन एडमिशन के लिए फॉर्म अप्लाई किए थे और वो देखना चाहता है कि उसका किस कॉलेज में नाम आया है, ठीक है, तो वो इस तरीका से देख सकता है। आपने अप्लाई किया होगा तो आपके पास कुछ एक ऐसा सा पेज मिला होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये जो देख रहे हैं ना, ये आपका बार कोड है, ठीक है ना। आपको यहाँ पे बार कोड मांगेगा और आपको मोबाइल नंबर मांगेगा, बस दो चीज़ देंगे तो आपका एडमिशन है ना किस कॉलेज में आया वो दिखा देगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई सा भी गूगल क्रोम खोल लेना है। एक सेकेंड, मैं गूगल क्रोम एक खोल लेता हूँ। इसमें सर्च करना पड़ेगा आपको OFSS, ठीक है। तो आपको OFSS search कर देना है। जैसे ही सर्च करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीक़ा से पेज खुल जाएगा। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है ना। आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीक़ा से पेज खुल जाएगा। जैसे ये पेज खुल जाएगा आपको थोड़ा सा और नीचे आना होगा इस तरीक़ा से, ठीक है ना। मैं डेस्कटॉप सेट कर दिया है। थोड़ा सा नीचे आएंगे आप लोग तो यहाँ पे देखेंगे, देखने को मिलेगा आवेदक इंटरमीडिएट कक्षा में अपने चयन एवं नामांकन संबंधित विद्यालय, तो है ना, यहाँ पे क्लिक करें तो आपको यहीं पे क्या कर देना बाबू, क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीका से पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे बोल रहा है कि बार कोड डालने के लिए, ठीक है ना, यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के लिए और सबसे नीचे में कैप्चा डालने के लिए। ये जो चीज़ देख रहे हो ना, ये इसको आपको इसमें फिल करना होगा कैप्चा में। तो आपके है ना, आपके पास जो अप्लाई किए होंगे उस फॉर्म में आपका ना बार कोड दिया होगा, कुछ इस टाइप से होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, देखिए। आप जो यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये जो देख रहे हैं ना, यही आपका बार कोड है, ठीक है ना। इसी को भर दीजिएगा और मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा और कैप्चा भर दीजिएगा तो आपके सामने में डाउनलोड हो जाएगा। चलिए मैं आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। तो ये तरीका से खुल गया। अब यहाँ पे बार कोड क्या आता है, तो मैं बार कोड क्या करता हूँ, आप जो अप्लाई किए होंगे उस पेज में से देख के आप यहाँ पे फिल कर देंगे, ठीक है ना। तो मैं अप्लाई कर देता हूँ 5670070067। और अब उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर भर देना है। जो आप अप्लाई करने वक्त में दिए थे वही मोबाइल नंबर भरेंगे, ठीक है ना। वैसे 8F में देखेंगे ना, आपको मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ से मोबाइल नंबर फिल कर देंगे और आप इस तरीक़ा से क्या करेंगे, पहले बार कोड फिल कर देंगे, ठीक है ना। उसके बाद क्या करेंगे, आप मोबाइल नंबर फिल कर देंगे, ठीक है। और मोबाइल नंबर के बाद क्या करेंगे, जो कैप्चा देख रहे हो ना आप यहाँ पे, इस कैप्चा को आप इसमें फिल कर दोगे और उसके बाद आप प्रिंट पे क्या कर दोगे, यहाँ पे क्लिक कर दोगे। जैसे ही प्रिंट पे क्लिक करोगे आपका कॉलेज का नाम क्या करेगा, नीचे में आ जाएगा। थोड़ा सा नीचे ड्रॉ करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपका नाम आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे पापा का नाम आपके आ जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, है ना, अलॉटेड कॉलेज की यहाँ पे पड़ा है +2 रामजुलुम हाई स्कूल क्योटी बनवारी। इस तरीका से आपका जो भी कॉलेज में आएगा नाम वो देख सकते हो, ठीक है ना। आपको डाउनलोड करना होगा तो आप इस तरीका से यहाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है ना। या लैपटॉप से करेंगे तो आप वहाँ से फिर प्रिंट भी कर सकते हैं। तो आशा करेंगे आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आप सीख गए होंगे कि कैसे डाउनलोड किया जाता है, ठीक है ना। तो इस तरीका से आप देख सकते हो, ठीक है ना। चलिए, और आपको प्रिंट आउट करवा लेंगे और इसके बाद आपको क्या करेंगे, कॉलेज में जाके इसको जमा कर देंगे, ठीक है ना। आपका एडमिशन क्या कर जाएगा, अब हो जाएगा, ठीक है ना। इस तरीका से देख सकते हो कि आपका किस कॉलेज में नाम आया है, ठीक है ना। चलिए, तो आज के लिए इतना ही रहेगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर अगर पहली बार आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching, और हो सके तो अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय बाय।